हेलो वरिवन वेलकम बैक तुद आडल एक्सपर्ट चैनल तो इस पुड़ेम बात करने वाले हैं कि android development जब हम करते हैं तब हमें कुनसा laptop पर्चेस करना छे तो देखो ऐसा कोई भी laptop में बता नहीं सकता कि इसी laptop को पर्चेस कीजिए मैं आपको कुछ points बताने वाला उस points से आपके साथ share करता हूं तो सबसे पहले हम बात करते हैं राम की तो देखो आपके पास minimum 8GB राम तो भी होनी छे अगर आपके पास 8GB राम है तो आपका जोबे आपसरेगा वो easily create हो जाएगा तो सबसे पहले में clear कर देता हूं जब हम android development करते हैं तब हमें स्रिफ एकी software का यू देखो जब हम अपने apps को create करते हैं तब हमें उसको run भी करना होता हूं तो हमें run करने के लिए एक device होना चीए तो device में हमें run करने के लिए एक emulator की जरूरत होती है तो android studio में already emulator का option रहता है बट अगर आपके पास 4GB RAM है तो आप emulator को on करोगे वैसा है आपका जो भी emulator रहेगा वो crash हो जाएगा और जो आपका android studio रहेगा वो थोड़ा lag होगा इसलिए मैं recommended करूंगा कि आप इसलिए नहीं है उससे अभी हम बात करते है graphics की तो देखो graphics रहेना सबसे अच्छी बात रहते है क्योंकि उसमें हमें क्या होता .xml file create करने होते हैं तो अगर आपके पास graphics card है तो आपका android studio अगें स्मूर्ट चलेगा ओके as computer जिसमें नहीं है उसमें तो minimum तो भी आपके पास 2GB graphics रहा चलेगा बट अगर सबस्ट graphics नहीं है तब भी आपका android studio easily चल पाएगा अभी हम बात करते हैं generation की तो देखो generation को इतना matter नहीं करता बट मैं recommended करूँगा जब आपको कोई laptop purchase करोगे तब आप new generation का ही laptop purchase कीज़े क्योंकि new generation सबसे best होता है जिसे अभी market में 10 generation शुरूए फिक है तो आपको 10 generation का ही आपको laptop purchase करना है तो आपको समझ में होगा कि किस-किस features की जरूरत होते हैं हमें android studio को use करने के लिए तो सबसे main matter आता है हमारे पास RAM होना चीए क्योंकि RAM ही सबसे matter करता है android studio use करने के लिए तो I hope guys जो भी मैंने आपको समझाया android development करने के लिए आपक सब्सक्राइब कर देना हमारे चैनल पर नहीं हो तो चैनल का सब्सक्राइब कर देना तो मिल टग लेने वीडियो में तब तक कि लिए जय जय भारत